नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जेनेटिक क्लासिफिकेशन ऑफ boundaries को यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। जेनेटिक क्लासिफिकेशन ऑफ boundaries को रिचर्ड Hartshorne ने इसको डिराइव किया था, यानी दिया था कॉन्सेप्ट को। दोस्तों, यदि आपसे पूछे कि genetic classification of international boundaries के बारे में आप डिस्कशन कीजिए तो उसका भी आंसर सेम होगा, क्योंकि रिचर्ड Hartshorne ने genetic classification of international boundary के कॉन्सेप्ट को ही दिया है। ठीक है, तो दोनों यदि आपसे पूछा जाए कि genetic classification of international boundaries क्या होती है या जेनेटिक क्लासिफिकेशन ऑफ जो बाउंड्रीज सजेस्टेड बाय Hartshorne वो क्या होती है, तो दोनों का आंसर सेम होगा। तो देख लेते हैं दोस्तों आ, कि आज के इस वीडियो में कि जेनेटिक क्लासिफिकेशन ऑफ boundaries जो रिचर्ड Hartshorne द्वारा सजेस्ट किए हैं वो क्या हैं। तो रिचर्ड Hartshorne दोस्तों एक पॉलिटिकल जियोग्राफर थे। इन्होंने जेनेटिक क्लासिफिकेशन बाउंड्री तो दिया था, इसके अलावा एरियल डिफ्रेंसिएशन का जो कॉन्सेप्ट भी इन्होंने दिया था। लेकिन जो इंटरनेशनल boundaries के बारे में जब ये रिसर्च कर रहे थे या इसको डिराइव कर रहे थे तो उन्होंने विटलसी के साथ काम किया। विटलसी जो एग्रीकल्चर की जो रीजन की क्लासिफिकेशन किया था, तो विटलसी और Hartshorne दोनों ने मिलकर genetic classification of boundary या इंटरनेशनल बाउंड्री के कॉन्सेप्ट को डिराइव किया। तो उनके द्वारा जो इंटरनेशनल boundaries होती हैं वो मेनली चार टाइप की होती हैं। पहला है एंटीसीडेंट बाउंड्री, दूसरा है सबसीक्वेंट बाउंड्री, तीसरा है सुपर इम्पोज्ड boundaries, तीसरा है रेलिक रेलिक्ट boundaries. तो इस तर, चार तरह की जो इंटरनेशनल बाउंड्री के कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया उसी को बोलते हैं जेनेटिक क्लासिफिकेशन ऑफ boundaries. तो पहला देख लेते हैं दोस्तों, एंटीसीडेंट बाउंड्री होती क्या है। तो एंटीसीडेंट रिवर के बारे में आपने सुना दोस्तों, एंटीसीडेंट रिवर वैसे ही एंटीसीडेंट बाउंड्री होती है। एंटीसीडेंट रिवर क्या होती है कि मान लो एक कोई लैंडफॉर्म है, पहले से रिवर फ्लो कर रही है, लेकिन बाद में यहाँ पे एक माउंटेन बन जाता है, तो माउंटेन की परवाह न करते हुए रिवर उसी रास्ते से बहती है, उसको बोलते हैं एंटीसीडेंट रिवर। तो वैसे ही boundaries क्या होती हैं, यहाँ पे एंटीसीडेंट बाउंड्री क्या होती है कि आ, जब ह्यूमन सेटलमेंट नहीं थे तो ह्यूमन सेटलमेंट से पहले जो boundaries थी वो आज भी वही boundaries हैं, उसको बोलते हैं एंटीसीडेंट बाउंड्री। तो फिजिकल लैंडफॉर्म जो लैंड, रिवर, माउंटेन, ओशियन क्या करते हैं, एंटीसीडेंट बाउंड्री को वहाँ पे डिराइव करते हैं। और ये बाउंड्री जो होती है ह्यूमन सेटलमेंट से पहले की बाउंड्री होती है। तो इस तरह से इंटरनेशनल जो boundaries हैं उसको बोलते हैं एंटीसीडेंट बाउंड्री।
जैसे आप देखोगे, इससे एग्जांपल देखोगे तो चिली और अर्जेंटीना के बीच में एंडीज माउंटेन की बाउंड्रीज हैं। तो यहाँ पे देखो चिली कंट्रीज़ की कॉन्सेप्ट नहीं आया था, अर्जेंटीना की कंट्री की कॉन्सेप्ट नहीं आया था, या वहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट नहीं हुए थे, उससे पहले एंडीज माउंटेन थे। तो एंडीज माउंटेन क्या करती है, यहाँ पे एंटीसीडेंट बाउंड्री क्रिएट करती है दोनों कंट्री के बीच। तो यहाँ पे हिमालय माउंटेन की यदि बात करो तो इंडिया और तिब्बत के बीच में हज़ारों सालों से ये बाउंड्री क्रिएट की हुई है, तो ये भी एक एंटीसीडेंट बाउंड्री का एग्जाम्पल है इंडिया और तिब्बत के बीच का। ठीक है, तो दूसरा बाउंड्री है दोस्तों सुप सबसीक्वेंट बाउंड्री। नाम से जैसे पता है सबसीक्वेंट यानी कि बाद में मॉडिफाइड हुई है। तो मॉडिफाइड बाउंड्री जो लेटर डिफाइन होती है किसी एक एक्सट्रीम इवेंट, जैसे मान लो वार हो गया या कल्चर शिफ्ट हो गया, तो इस तरह से जो इवेंट होती है उसके द्वारा बाउंड्रीज लेटर में डिफाइन होती है, उसको बोलते हैं सबसीक्वेंट बाउंड्री। जैसे इंडिया और चाइना के बीच में लद्दाख रीजन में बाउंड्री बाद में डिराइव हुई है जब 1962 वार के बाद, या बोल सकते हो यहाँ पे अभी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं है, तो फिर भी आप एक ऐसा एग्जाम्पल यहाँ पे दे सकते हैं, हालांकि ये इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं है। इंडिया और पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के एरिया में जो अभी एलएसी है उसका एक एग्जाम्पल है सबसीक्वेंट बाउंड्री का, क्योंकि ये वार के द्वारा एक डिराइव हुई है, तो ये एक सबसीक्वेंट बाउंड्री के एग्जाम्पल है। फिर तीसरी टाइप के जो बाउंड्री है दोस्तों ये है super imposed boundary. Super imposed का मतलब है, यहाँ पे जैसे नाम से पता है सुपर इम्पोज्ड यानी कि फोर्सफुली ड्रॉन किया गया बाउंड्रीज, ऐसे इंटरनेशनल बाउंड्री जो फोर्सफुली ड्रॉन किया गया है उसको बोलते हैं सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री। जैसे जैसे सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री में क्या फोर्सफुली ड्रॉन तो किया गया, लेकिन जो ह्यूमन सेटलमेंट थे वो पहले एक ही कल्चर का पार्ट थे, यानी कि यूनिफाइड कल्चर थे, एक ही कल्चर का पार्ट था, एक ही देश जैसा था, लेकिन बाद में उसको फोर्सफुली ड्रॉन किया गया, एक लाइन क्रिएट किया गया, उसको बोलते हैं सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री। जैसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में आप देखोगे या इंडिया बांग्लादेश के बीच में देखोगे तो कल्चर एक ही था, कंट्रीज भी एक ही थे, हिस्ट्री भी एक ही जैसा है, लेकिन क्या है यहाँ पे एक बाउंड्री एक क्रिएट कर दिया गया, एक सुपर इम्पोज्ड बाउंड्री का एग्जाम्पल है। फिर देखो इंडोनेशिया पपुआ न्यू गिनिया, यहाँ पर देखो कि इंडोनेशिया और Papua New Guinea half half divided है, ये भी एक सुपर इम्पोज बाउंड्री का क्योंकि एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ दोनों कल्चर सेम है, दोनों की हिस्ट्री सेम है, फिर भी एक यहाँ पे बाउंड्री क्रिएट कर गई है। यूएसए और कनाडा के बीच में देखोगे कल्चर लगभग में सेम है और उनकी हिस्ट्री भी सेम है, फिर भी यहाँ पे एक इंटरनेशनल बाउंड्रीज है, ये सुपर इम्पोज बाउंड्री का एग्जाम्पल है। तो चौथे टाइप की जो बाउंड्री है दोस्तों वो है रेलिक्ट बाउंड्री। ऐसी बाउंड्री जिसकी पर्पज अभी यानी कि अब नो लॉन्गर सर्व पर्पज, यानी कोई उसका पर्पज नहीं है उस बाउंड्री का, क्योंकि पहले वो इंटरनेशनल बाउंड्री हुआ करती थी, लेकिन अब वो पर्पज सॉल्व सर्व नहीं करता है। अब एक ही कंट्री है, लेकिन एक आ, मतलब हिस्ट्री एक उसकी है, उस तरह से बाउंड्री को रिलेक्ट बाउंड्री बोलते हैं। रिलेक्ट बाउंड्री क्या है कि no longer serve the purpose, कोई अभी उसका इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन पास्ट में इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस था, वो एक बाउंड्रीज थी, ऐसे बाउंड्री को रिलेक्ट बाउंड्री कहते हैं। जैसे जर्मनी में बर्लिन वॉल जो क्या था, उसने वेस्ट और ईस्ट जर्मनी को डिवाइड किया हुआ था, लेकिन बर्लिन वॉल जब टूटा उसके बाद ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी दोनों एक ही हो गए। तो अब यहाँ पर देखो बर्लिन वॉल, बर्लिन वॉल जो है एक कोई इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं है, वो बाउंड्री को सर्व नहीं करता, बट उसकी एक पास्ट है, तो इसलिए उसको बोलते हैं रिलेक्ट बाउंड्री। तो इस तरह से चार जो बाउंड्री हैं कौन कौन से, पहला है एंटीसीडेंट बाउंड्री, दूसरा है सबसीक्वेंट बाउंड्री, फिर super imposed boundary, relict boundary. ये चार तरह की जो बाउंड्री है वो Hartshorne और विटल्सी द्वारा इंटरनेशनल जो बाउंड्रीज थी उनको genetic boundary of classification या ऑफ इंटरनेशनल बाउंड्री में आ, को बोल सकते हैं। यानी कि जो जेनेटिक क्लासिफिकेशन बाउंड्री है वो चार तरह की बाउंड्री है जो Hartshorne और विटल्सी द्वारा डिराइव किया गया। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope यहाँ पे कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा। यदि कोई कन्फ्यूजन हो या कुछ आप सजेस्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.